तरीका भी है, पर योग के लिए चाहिए शरीर से थोड़ा स्टॉपेज, एक्चुअल योग से। कितना भी करो, अगर देखो आप योग में बैठे हैं, इधर कहीं दर्द होता है, सपोज हम सोचते कि चलो योग में बैठे बैठे इधर दबाते जाए, तो अगर वहां भी चला जाता है ना ध्यान, तो योग में फर्क पड़ जाता है, है अनुभव से। तो मतलब एनी हलचल योग में मास्टर नहीं करा सकता। वो अलग बात है, भावनाएं बहुत अच्छी फीलिंग्स में बाबा बैठा है उस समय भी, लेकिन वो एक, एक कंसंट्रेशन। इसलिए बाबा ने आज बहुत क्लियरली कहा, योग के लिए एकांत चाहिए। सोलह तीन। मीठे बच्चे, ज्ञान की डिपार्टमेंट अलग है, योग की अलग है। योग से आत्मा सतो प्रधान बनती है। योग के लिए एकांत की जरूरत है। योग के लिए एकांत की जरूरत है। अच्छा, प्रश्न है, स्थायी याद में रहने का आधार क्या है? परमानेंट याद हो। एक बहुत अच्छा तरीका बाबा ने बताया। कहाँ कहाँ बुद्धि जाती है? हाँ, मतलब फिर उसका जो रीजंस है, जहाँ जहां जहां मेरापन है ना, वहां बुद्धि फंसी हुई है। तो बाबा कहते हैं उसमें उसको भूलते जाओ। मेरापन, मेरेपन की मतलब अ, मेरा है, मेरे अकॉर्डिंग होगा, तो तुम्हारे पास जो कुछ भी है उसे भूल जाओ। फिर क्या क्या आता है उसमें? <laughs> शरीर भी याद न रहे। बहुत अच्छा पुरुषार्थ है ना, शरीर भी मेरा नहीं। इस सब ईश्वरीय सेवा में लगा दो। यहां से भी भूल जाओ, लेकिन ये भी नहीं कि मेरा कुछ नहीं है, पर जहां जहां वो मेरा वाला हमने किया हुआ है, अगर वो राइट जगह भी नहीं है, जैसे हम तो कहेंगे बच्चे मेरे नहीं है, लेकिन अगर वो बच्चे इधर उधर रुल रहे हैं, तो फिर उन आत्म, क्योंकि ड्यूटी तो थी ना, इसलिए बाबा कहते हैं तो जहां जहां मेरापन है उसको सेवा में लगाओ, सब ईश्वरीय सेवा में लगा दो।
यही है मेहनत। इस कुर्बानी से याद स्थायी रह सकती है। तुम बच्चे प्यार से बाप को याद करेंगे तो याद से याद मिलेगी, फिर बाबा भी करंट देंगे और करंट से ही आयु बढ़ती है। याद से आयु कैसे बढ़ती है, ये ये प्रोसीजर है। तो पहला क्या है, भूल जाओ। दूसरा, उसे ईश्वरीय सेवा में लगा दो। तीसरा, ये कुर्बानी है तो बाबा की याद, याद से याद मिलेगी, थर्ड, और फिर करंट मिलेगी। ये करंट उम्र बढ़ाएगी, आयु बढ़ाएगी। योगी की आयु बढ़ती है, आत्मा एवर हेल्दी बन सकती है। ओम शांति। अब योग और ज्ञान दो चीजें हैं। बाप के पास ये बहुत बड़ा खजाना है जो बच्चों को देते हैं। बाप को जो बहुत याद करते हैं उनको करंट जास्ती मिलती है, क्योंकि याद से याद मिलती है, ये कायदा है। क्योंकि मुख्य है याद। ऐसे नहीं कि ज्ञान बहुत है इसका मतलब याद करते हैं, नहीं। स्टार्टिंग में क्या था? <laughs> ज्ञान के डिपार्टमेंट अलग है, योग की बड़ी, बहुत बड़ी सब्जेक्ट है, ज्ञान की उससे कम है। हम्म। योग से आत्मा सतो प्रधान बन जाती है, क्योंकि बहुत याद करते हैं। याद के बिगड़ सतो प्रधान बनना असंभव है। हम्म, ट्राई करेंगे अभी से लेकर जब तक मुरली सुन रहे, कितना बाबा फील हुआ, चाहे सामने तो बाबा है ही, बाबा सुना रहा है। हम्म, हाँ करेंगे ना, वो मेहनत करेंगे। नहीं, ज्ञान में भी कंसंट्रेशन पूरा हो जाता है, बल्कि ज्यादा कंसंट्रेशन ज्ञान में होता है। <laughs> पर फिर उसमें भी थोड़ा भी फिजिकल फीलिंग होगी ना। हम्म, तो बाबा कहते हैं बच्चे अच्छी रीति याद करते तो बाप की भी याद से याद मिलती है। बाप को खींचते हैं, ये भी बना बनाया खेल है। जिसको अच्छी रीति समझना है, याद के लिए बहुत एकांत भी चाहिए। पिछाड़ी में आने वाले जो उच्च पद पाते हैं उसका आधार भी याद है, उन्हें याद बहुत रहती है, याद से याद मिलती है। जब बच्चे बहुत याद करते हैं तो बाप भी बच्चे बहुत याद करते हैं तो बाप भी बहुत याद करते हैं, वह कशिश करते हैं। कहते हैं ना, बाबा रहम करो, कृपा करो। इससे भी चाहिए याद। अच्छी तरह याद करेंगे तो ऑटोमेटिकली वह कशिश होगी, करंट मिलेगी, बाबा की करंट मिलेगी। <clears throat> आत्मा को अंदर आता है कि मैं बाबा को याद करता हूँ, करती हूँ, तो वह याद एकदम भरपूर कर देती है। ज्ञान है धन, याद ज्ञान है धन, योग याद है बल, धारणा है शक्ति, सेवा है दुआ। तो बाबा कहते हैं याद से फिर याद मिलती है, जिससे हेल्दी बन जाते हैं, पवित्र बन जाते। इतनी ताकत है जो सारे विश्व को पवित्र बना देते हैं। इसलिए बुलाते हैं कि बाबा आकर पतितों को पावन बनाओ। मनुष्य तो कुछ नहीं जानते, ऐसे ही रड़िया मारते हैं और समय वेस्ट करते रहते हैं। बाप को जानते ही नहीं है। नौदा भक्ति भल करते हैं, शिव के मंदिर में जाकर काशी कलवट खाते हैं, मिलता कुछ भी नहीं है, फिर भी विक्रम बनने शुरू हो जाते हैं। माया झट फंसा देती है। हम्म, क्लीन कैसे होंगे? नहीं, नौदा भक्ति भल करते हैं, मिलता कुछ नहीं, पुराने खत्म हो जाएंगे। पर एक तो पूरा इतना बड़ा किया ना, वो उसका भी इंटेंशन से पता चलेगा ना। कोई घर से तंग आके सोचते काशी कलवट, चलो भगवान के पास जाओ, वो भी हाँ, वो तो क्वेश्चन मार्क है। काशी कलवट से, काशी कलवट, हिसाब किताब पाप कर्म केवल योग और भोग, चलो ड्रामा, फिर भी विक्रम बनने शुरू हो जाते हैं। माया झट फंसा देती है। शिव के मंदिर में जाकर काशी कलवट खाते हैं, मिलता कुछ भी नहीं है। नहीं तो फिर तो हिसाब किताब कम होते जाएंगे ना हर कोई के। विक्रम कम हो सकते भक्ति करने से, क्योंकि फिर वो करेंगे नहीं ना ज्यादा। जो बने हुए हैं, हाँ, तो लोन कम नहीं हुआ ना, प्राप्ति कुछ भी नहीं। अब तुम जानते हो पतित पावन बाप है, उन पर कुर्बान जाना चाहिए। वो समझते शिव शंकर एक है, यह भी अज्ञान है। यहाँ बाबा बार बार कहते हैं मन मना भव, मुझे याद करो तो तुम पवित्र बन जाएंगे, तुम काल पर जीत पाते हो। इससे तुम जितनी कोशिश करेंगे तो माया भी विघ्न डालेगी, क्योंकि माया समझती है ये बाप को याद करेंगे तो मुझे छोड़ देंगे। क्योंकि जब तुम मेरे बनते हो तो माया क्यों विघ्न डालती है? एक एक एम्प्लॉय कम हो रहा है ना उसका। तुम मेरे तुम मेरे बनते हो तो सब कुछ छोड़ना पड़े, मित्र संबंधी धन आदि कुछ भी याद ना आए, मेरे बनते हो तो। एक कथा है उस सन्यासी के लिए, लाठी भी छोड़ो, सब चीजें छुड़ाते हैं, परंतु यह कभी नहीं कहते कि शरीर को भी याद नहीं करो। एक कमंडल क्यों रखा है, लाठी था, कमंडल लेके जा भाग रहे थे ना वो सुखदेव जी महाराज। राजा जनक ने परीक्षा ली कि राइट सीकर है कि नहीं, ऑर्डर किया अग्नि हो जाए, और सिंहासन पर बैठे हैं, अग्नि करो, अग्नि हो जाए, जल रहा है सब कुछ, देख रहा है सब कुछ, आगे पीछे जल रहा है पूरा। और वो अब आग धीरे धीरे, तब तक चुपचाप बैठे थे, तब आग उनके पास आप ही आने लगी। बोले महाराज उठो भागो। तो फिर उन्होंने एक ही बोला ना, जले हुए का क्या जलना। वो बैठे हैं और ये बोला अपना कमंडल लेकर भाग रहे हैं। तो मतलब उन्होंने अपना बताया कि मैं क्या हूं, परंतु ये कभी नहीं कहते शरीर को भी याद नहीं करो। बाप कहते ये शरीर तो पुराना है, इसे भी भूलो, भक्ति मार्ग की बातें भी छोड़ दो, एकदम सब कुछ भूल जाओ, अथवा जो कुछ देखो सब कुछ भूल जाओ, अथवा जो कुछ है काम में लगा दो। राइट जगह यूज हो तो भी आत्मा संतुष्ट रहती है। वो जो भी रिसोर्सेज है हमारे, तो बाबा कहते हैं तभी तभी याद टिकेगी, नहीं तो वहां बुद्धि जाएगी ना कि अरे ऐसा हो। और फिर उस रिसोर्सेज से, चलो फॉर एग्जांपल धन ही है, अगर वो रॉन्ग जगह यूज हो रहा है, मेरा परव्यू वाला था, तो फिर वो आत्मा का रीजन कौन है? मैंने उसको वो धन दिया और वो रॉन्ग जगह यूज हो रहा है, तो हिसाब अकाउंट किसके तरफ जाएगा? कंट्रीब्यूशन है कि नहीं? डायरेक्टर कोई भी गलती करता है, चेयरमैन को मिलेगा कि नहीं? इसलिए बाबा कहते हैं राइट जगह यूज।
अगर उच्च पद पाना है तो बहुत मेहनत चाहिए। क्या शरीर भी याद न रहे? अशरीरी आए थे, अशरीरी होकर जाना है। बाबा बाप बच्चों को पढ़ाते हैं, इनको कोई तमन्ना नहीं है, ये तो सर्विस करते हैं। बाप में ही तो ज्ञान है ना। ये बाप और बच्चे का खेल है इकट्ठा। बच्चे भी याद करते हैं, फिर बाप बैठ सर्च लाइट देते हैं। कोई बहुत खींचते हैं तो बाप बैठ लाइट देते, बहुत नहीं खींचते तो ये बाबा बैठ बाप को याद करते हैं। कोई समय किसको करंट देनी होती है, कोई बहुत खींचते हैं तो बाबा बाप बैठ लाइट देते। वो, वो किया था ना उनके लिए, विश्व किशोर भाव के लिए। कोई समय किसको करंट देनी होती है तो फिर दादी ने क्या कहा, वो तो वहां या उसने फोन थोड़ी किया उस समय कि बाबा मुझे लाइट दो, सकाश दो, कुछ नहीं। बोलो भाऊ तुम फोन क्यों करता है, बाबा रात भर सोया नहीं। कोई समय किसको करंट देनी होती है तो नींद फिट जाती है। कौन बोल रहा है? ये फूरना लग जाता है। सेम है बाबा अभी भी वतन में भी अभी भी वैसा ही है। बाबा की वहां भी नींद फिट जाती है। हाँ, इसीलिए और इजी है बाबा को। ये फुरना लग जाती है, सुनो, कि फलाने को करंट देनी है। पढ़ाई से आयु नहीं बढ़ेगी, करंट से आयु बढ़ेगी। एवर हेल्दी बनते हैं। दुनिया में किसकी आयु 125 150 वर्ष भी होती है तो जरूर हेल्दी होंगे, भक्ति भी बहुत करते होंगे। भक्ति में भी कुछ फायदा है, नुकसान नहीं। जो भक्ति भी नहीं करते, मतलब ऑफकोर्स कुछ तो फायदा है, थोड़ा तो डरते हैं पाप से, कुछ तो पुण्य कर्म लगाते, कुछ सारा अपने ही शरीर पर या इस तरह मुंह में खर्च तो नहीं करेंगे। अच्छा, जो भक्ति भी नहीं करते उनके मैनर्स भी अच्छे नहीं होते, रिगार्ड भी नहीं होता है, नहीं तो बड़ों का, जहाँ जिस घर में वहां बहनें चली भी जाए ना, उनको कुछ वैल्यू ही नहीं है। एटलीस्ट आई बहनों को नहीं मानते, लेकिन भक्ति वालों को वैल्यू तो है ना। तो भक्ति में भी कुछ फायदा है, नुकसान नहीं है। भक्ति में भगवान में विश्वास रहता है। धंधे में झूठ पाप नहीं करेंगे, क्रोध नहीं आएगा, तो की भी महिमा है। मनुष्य को ये मालूम ही नहीं कि भक्ति कब शुरू हुई, ज्ञान का तो पता ही नहीं पड़ता, भक्ति भी पावरफुल होती जाती है। फिर भी जब ज्ञान का प्रभाव हो जाता है तो फिर भक्ति क्या हो जाता है, हाँ बोलो भाई, भक्ति फिर बिल्कुल छूट जाती, मतलब हायर क्लास है, छोड़ना नहीं होता है। अब तुम सेकेंडरी में जाओगे तो प्राइमरी ऑटोमेटिकली छोड़ा थोड़ी है, अपग्रेड हुआ है ना। तो कोई छोड़ नहीं रहे हैं, मतलब हमारी आगे अपग्रेड हुआ। अब हम केवल प्योरली भगवान को याद करते हैं, वहां माला फिरते थे, तो एक स्टेप और आगे। तो प्राइमरी भी जरूरी था, नहीं तो सेकेंडरी कैसे होता। इसलिए तो बाबा कहते भक्ति के बिगर ज्ञान उनको समझेगा ही नहीं, अगर भक्ति की है पूरी तो ही सुनेगा। तो ज्ञान का तो पता ही नहीं, भक्ति भी पावरफुल होती जाती है। फिर भी जब ज्ञान का प्रभाव हो जाता है तो फिर भक्ति बिल्कुल छूट जाती है। ये दुख सुख भक्ति और ज्ञान का खेल बना हुआ है। मनुष्य कह देते दुख सुख भगवान ही देते, फिर उनको सर्वव्यापी भी कह देते हैं, लेकिन दुख सुख, सुख दुख अलग अलग चीज है। ड्रामा को न जानने के कारण कुछ भी समझते नहीं है। इतनी सब आत्माएं एक शरीर छोड़ दूसरा लेती, ये तुम ही जानते हो। ऐसे नहीं कहेंगे कि सतयुग में तुम देही अभिमानी रहते हो, ये तो बाप सिखलाते हैं, ऐसे देही अभिमानी बनो। अपने को आत्मा समझ बाप को याद करना है, पवित्र बनना है। वहां तो है ही पवित्र सुखधाम। सुख में कोई याद ही नहीं करते, भगवान को याद करते हैं दुख में। देखो ड्रामा। हम्म। <laughs> हाँ, भगवान को याद करते दुख में। देखो ड्रामा कितना वंडरफुल है, जिसको तुम ही नंबरवार जानते हो। यह जो पॉइंट्स लिखते हैं वह भी भाषण के समय रिवाइज करने के लिए। भाषण करना हो ना तो पहले पॉइंट्स लिख। गुलजार दादी लिखती थी, पुष्पा बहन बताती है। <laughs> हाँ, तो लिखते थे जो भी। बोला दादी आपको तो क्या लिखना है, आप तो <laughs> ज्ञान का भंडार हो। बोला नहीं, इतनी बड़ी सभा में भाषण करना है, एक्यूरेट पॉइंट्स होने चाहिए, ऐसे नहीं ऑल ऑफ अ सडन। तो बाबा कहते हैं भाषण के समय रिवाइज करने के लिए ये जो पॉइंट्स लिखते हैं, डॉक्टर वकील भी पॉइंट्स नोट करते हैं। अब तुमको बाप की मत मिलती है तो फिर रिवाइज भी करना चाहिए भाषण करने के समय। इसमें तो है बाबा की प्रवेशता। सुना, भाषण के समय रिवाइज करो। हाँ, बाप तुमको समझाते तो ये भी सुनेंगे, इसके इस समय उसको कुछ तैयारी नहीं करनी पड़ती है। ये पॉइंट्स नहीं सुनाते, वह पॉइंट्स नहीं सुनाते। सुनो तो मुझे क्या पता जो तुमको समझाऊं। कौन बोल रहा है? पहचाना? क्या बोला? बोलो विनोद भाई, कैसे क्या बोला? हाँ, ध्यान से सुन रहे हैं। हम्म, वह पॉइंट्स नहीं सुनाते तो मुझे क्या पता जो मैं तुमको समझाऊं। बाप कहते ये बहुत जन्मों के अंत का जन्म है, ब्रह्मा और विष्णु का चित्र भी है। तुम राजाई में चलते हो सिर्फ नंबरवार, जितना याद करेंगे धारणा करते उतना पद पाते हैं। देखो किसी को भी कुछ भी पॉइंट्स पूछ सकते हैं, चाहे अव्यक्त हो चाहे व्यक्त हो, सब अलर्ट रहे ना। गुड़ बात है बाबा की। बाप कहते गुह्य ते गुह्य बात सुनाता हूँ, तुम नई नई पॉइंट्स नोट करो। नई पॉइंट्स लगी कुछ तुम पुरानी काम में नहीं आएगी, भाषण के बाद फिर याद आएगा कि यह पॉइंट्स अगर समझाते <laughs> तो बुद्धि में ठीक बैठ जाती। कई भंडार है ना, बहुत सारे हमारे पास मटेरियल है। <laughs> तो कौन सा देना चाहिए वो भी क्लियर हो। तुम सब ज्ञान के स्पीकर हो, परंतु परंतु नंबरवार सबसे अच्छे महारथी है। बाबा की बात ही अलग है। ये बाप दादा दोनों इकट्ठे हैं। मम्मा सबसे अच्छा समझाती है, समझाती थी। बच्चे संपूर्ण मम्मा का साक्षात्कार भी करते थे। कहाँ जरूरी होता था तो बाबा भी प्रवेश करके अपना काम करा लेता था। ये बच्चे सब समझने की बातें हैं। पढ़ाई की पढ़ाई फुर्सत के समय होती है ना, सारा दिन तो धंधा आदि करते हैं। विचार सागर मंथन करने के लिए फुर्सत चाहिए, मंथन के लिए शांति चाहिए। देखो विचार सागर मंथन के लिए शांति चाहिए और
ध्यान।
योग के लिए एकांत चाहिए, क्योंकि भरा हुआ तो है ना, एड्यूस बाहर निकालना है। <laughs> इंड्यूस नहीं, इंड्यूस हो गया, अब एड्यूस करना है। तो समझो कोई को करंट देनी है, कोई अच्छी सर्विस करने वाला बच्चा है तो फिर उनको मदद करनी है, तो उनकी आत्मा को याद करना पड़ता है, शरीर को याद फिर कैसे करते बाबा?
शरीर को याद कर फिर आत्मा को याद करना है, समझा? सब कहते कैसे वतन में क्या इमर्ज करे। <laughs> शरीर को याद कर फिर आत्मा को, फोकस का है हमारा आत्मा, आत्मा को याद करना, यह युक्ति रचनी है। सर्विस बाबा कैसे सकाश देता है, सर्विसेबल बच्चे को तकलीफ है तो कहाँ कहाँ बाबा याद करता है। कोई याद करता है तो करंट देता है, कोई अ, अच्छी सर्विस करने वाला बच्चा है तो उनको मदद करना होता है। सर्विसेबल बच्चों को तकलीफ है तो उनको मदद करनी है, बाप को याद करना है, फिर खुद को भी आत्मा समझ कुछ ना कुछ उनकी आत्मा को भी याद करना है। ये, ये कौन बोल रहा है? कैसे बोलो बोलो, वेरालिका बहन बोलो, कौन बोल रहा है? क्या बोला? देखो, बाप को याद करना है, फिर खुद को भी आत्मा समझ कुछ न कुछ उनकी आत्मा को भी याद करना है। ब्रह्मा बाबा बोल रहे हैं ना, यह जैसे सर्च लाइट देना होता है। बाप को याद करना है, फिर उनकी बाप को याद करना है तो कौन याद करेगा? वाह, फिर उनकी आत्मा को याद इमर्ज करके, हाँ, फिर सर्च लाइट देनी होती है।
चाबी।
ऐसे नहीं सिर्फ एक जगह बैठ याद करना है, चलते फिरते भोजन खाते भी बाप को याद करो। अच्छा, और फिर अब करंट देना है तो दूसरे को करंट देना है तो फिर रात्रि को भी जागो। ढाई से पांच का टाइम है, करंट देना है तो किसी किसी के लिए बहुत स्पेशल योग करना है तो ये टाइम है, जब उसका सबकॉन्शियस माइंड फुल एक्टिव होता है साइंटिफिकली, तब उस समय उसको करंट दे सकते। बाबा भी लाइट देते हैं। बच्चों को समझाया है, सवेरे उठकर जितना बाप को याद करेंगे उतना कशिश होगी, बाबा भी लाइट देंगे। हम्म, उठा सवेरे सवेरे उठा, हम्म, सब अब फुल पास, हाफ पास। अरे सेवादारियों को तो बिल्कुल फुल पास चाहिए, पूरी करंट चाहिए अभी तो। हम्म, ठीक है, तो बाबा कहते हैं बाबा भी लाइट देंगे। बाबा का यही धंधा है बच्चों को सर्च लाइट देने का। जब बहुत सर्च लाइट देनी होती है तो बहुत सर्च लाइट देनी होती तो भी बाप को बहुत याद करते हैं, तो बाप भी सर्च लाइट देते। एक हॉन्टिंग थॉट ऐसे पीछे चलता रहे बाबा को, जिनको सर्च लाइट देनी होती है ना, उस आत्मा के लिए। आत्मा को याद कर सर्च लाइट देनी होती है, ये बाबा भी सर्च लाइट देते हैं। फिर इसको बाबा जो सर्च लाइट देते हैं, फिर इसको कृपा कहो, आशीर्वाद कहो, कुछ भी कहो। सर्विसेबल बीमार होगा तो क्या करेगा बाबा? हाँ, सर्विसेबल बच्चे चाहिए तो बाबा तो तरस पड़ेगा। रात को जाग कर भी उनकी आत्मा को याद करेंगे,
रोड पे से हल्का कम कराओ भाई।
उनकी रात को जाग कर भी याद करेंगे, क्योंकि उनको पावर की दरकार है। सुना, हम सर्विसेबल करेंगे जब तन अच्छा है, जब हमारी कैपेसिटी अच्छी, तब अच्छे से सर्विस करेंगे ना, तो बाबा फिर वैसे समय में हमको, हमने टाइम पे मदद की, बाबा हमको मदद करेंगे। क्योंकि जब शरीर अच्छा है तो बहाना नहीं करो कि क्या करे, ये हुआ, ये है, गेस्ट आ गए, ये है। तो बाबा भी क्या करेगा जब हमको जरूरत होगी तो। <laughs> बाबा कहते सर्विसेबल होगा, बीमार होगा तो तरस पड़ेगा, रात को जाग कर भी उनकी आत्मा को याद करेंगे, क्योंकि उनको पावर की दरकार है। किसने कहा? बोलो गुलाब भाई बताए, किसने कहा? अव्यक्त फरिश्ता बताओ अभी बाबा ने किसने कहा ये सब? पर क्या कहा पहले ये याद है? ब्रह्मा बाबा। देखो, रात को जाग कर भी उनकी आत्मा को याद करेंगे। हम्म, सुना, बहुत कॉन्वर्सेशन चल रही है आज, अब पास होना है नेक्स्ट में। उन, क्योंकि उनको पावर की दरकार है। याद करते तो उनको रिटर्न में याद मिलती है। बाप का लव बच्चों पर जाती है ना, फिर उनको भी याद पहुंचती है। बाकी ज्ञान तो सहज है, उसमें माया के विघ्न नहीं पड़ते। मुख्य है याद, इसमें विघ्न पड़ते हैं। याद से बुद्धि सोने का बर्तन बन जाती है, जिसमें धारणा होती है। कहावत है, शेरनी का दूध सोने के बर्तन में ठहरता है। इस बाप के ज्ञान धन के लिए भी सोने का बर्तन चाहिए। वह तब होगा सोने का बर्तन हो। ब-, पहले तो ज्ञान सोने का बर्तन चाहिए, लेकिन वो सोने का बर्तन भी कब होगा? तो जब याद की यात्रा में रहेंगे। देखो पुण्य है तो ज्ञान मिलेगा, तो ज्ञान मिलेगा तो याद होगी, याद होगा तो बुद्धि सोने का बर्तन होगी, फिर वो धारणा होगी, <laughs> याद ठहरेगी, ज्ञान ठहरेगा मतलब धारणा है। तो ये है, दोनों है, सीक्वेंस है पूरा। हाँ, फिर सेवा है। याद ही नहीं करेंगे तो धारणा ही नहीं करेंगे। ऐसे मत समझो कि बाप अंतर्यामी है, कुछ बोला और हुआ, यह तो भक्ति मार्ग में होता है। बच्चा हुआ तो कहेंगे गुरु की कृपा है, अच्छा अगर नहीं हुआ तो कहेंगे ईश्वर की भावी। रात दिन का फर्क है। तुम बच्चों को ड्रामा का राज तो बाप ने अच्छी रीति समझाया है, तुम भी पहले नहीं जानते थे। यह है तुम्हारा मर्जीवा जन्म। अभी तुम जानते हो हम देवता बन रहे हैं। तुम इस टॉपिक पर समझा सकते हो कि ये लक्ष्मी नारायण को राज्य कैसे मिला, फिर कैसे गवाया, सारी हिस्ट्री ज्योग्राफी हम आपको समझाएंगे। ये ब्रह्मा भी कहते हैं हम लक्ष्मी नारायण की पूजा करते थे, गीता पढ़ते थे। बाबा ने जब प्रवेश किया तो <laughs> फिर सब कुछ छोड़ गया, सामने आ गया ना। मैं पहले पढ़ती थी ऑथर कौन सा था वो, जो भी ऑथर वाले बुक्स पढ़ते थे ना हम लोग, वो सपोज इंदिरा गांधी का एक बुक पढ़ रही हूँ, उसने लिखा है, अब वो सामने मुझे बोल रहा है तो मैं क्या करूंगी, बुक ही पढ़ती रहूंगी। बाबा कहते हैं जब प्रवेश किया तो छोड़ दिया, साक्षात्कार हुआ। बाबा ने कहा है मुझे याद करो तो विक्रम विनाश होंगे। इसमें गीता आदि पढ़ने की बात ही नहीं है, बाप इनमें बैठा है, सब कुछ छुड़ा दिया। फिर कभी शिव का दर्शन करने मंदिर में ही नहीं गए ब्रह्मा बाबा। क्या क्या छोड़ा ब्रह्मा बाबा ने जब ज्ञान की प्रवेशता, बाप की प्रवेशता हुई? भक्ति, संबंधी, अलौकिक, धन को ईश्वरीय सेवा में, भक्ति को इतने सारे त्याग किया वन ईयर में सारा।
भक्ति छोड़ दी।
बाबा कहते हैं मुझे याद करो तो कभी शिव का दर्शन करने मंदिर में नहीं गए। भक्ति की बातें एकदम उड़ गई। ये नॉलेज बुद्धि में आ गई, रचता और रचना के आदि।
हम्म। तो ये नॉलेज बुद्धि में आ गई, रचता और रचना के आदि मध्य अंत की। बाप को जानने से तुम सब कुछ जान जाते हो। तो ये वंडरफुल टॉपिक्स लिखो जो मनुष्य वंडर खाए, भागे सुनने के लिए। मंदिर में जाकर कोई से भी पूछो, अच्छा जब ये लक्ष्मी नारायण विश्व के मालिक थे, क्या पूछना है, तो और कोई धर्म नहीं था, भारत ही था। अच्छा फिर तुम सतयुग को लाखों वर्ष कैसे कह देते हो? अब पहले तो एग्री हो कि सचमुच ऐसा राज्य भी था। <laughs> तो फिर बाबा कहते फिर उसको लाखों वर्ष कैसे कह दिया, जबकि कहते हैं क्राइस्ट से 3000 वर्ष पहले पैराडाइज था, फिर लाखों वर्ष कैसे हुए? लाखों बार घुमा उसको उन्होंने कहते लाखों वर्ष हुए। जैसे हम कहते हैं ना लाखों बार हम गए, कोई भी चीज बहुत समय होती है ना, तो हम कहते थे लाखों बार समझा दिया। कोई समझाया थोड़ी होगा लाखों बार, अगर पूरे जीवन में भी इतना कोई सुन भी नहीं सकता है जो हम समझा सके, पर बहुत समझाए। तो वो व-, तो फिजिकल ले लिया ना, ये गलती हुई। जबकि कहते क्राइस्ट से 3000 वर्ष पहले पैराडाइज था, फिर लाखों वर्ष कैसे हुए? लाखों वर्ष में तो ढेरों के ढेर मच्छरों सदृश हो जाए। थोड़ी भी बात सुनाओ तो फिर वंडर खाएंगे, परंतु जो इस स्कूल के होंगे उन्हों की बुद्धि में ये ज्ञान बैठेगा, नहीं तो कहेंगे, अगर इस स्कूल के होंगे तो ज्ञान बैठेगा, नहीं तो क्या कहेंगे, कल्पना है। हाँ कपोड़े, अच्छी बात बोली बाबा ने आज। कल का देखना रिस्पॉन्स, हम्म, थोड़ा पॉजिटिव है ये सब, हम थोड़ा वो वाले साइड में बोल रहे हैं ना। तो बाबा कहते नहीं तो कहेंगे ब्रह्मा कुमारी का ज्ञान वंडरफुल है। <laughs> तो ये है, इतना तो है, तुम्हारा ज्ञान वंडरफुल है। इसमें समझने की बुद्धि चाहिए। मुख्य बात है याद की। स्त्री पुरुष एक दो को याद करते, ये आत्मा याद करती है परमात्मा को। कोई फॉर्मर था ना पुलिस कमिश्नर, उसको फोन किया तो वही आने का, तो कहते हैं हाँ आपका ज्ञान आपका बहुत अच्छा है, आप लोग बहुत अच्छा काम करती हो, हाँ मैं मिलने आऊंगा। मतलब इतना इम्प्रेशन बहुत अच्छा है लोगों का।
हम्म, इसमें समझने की बुद्धि चाहिए। मुख्य बात है याद की। स्त्री पुरुष एक दो को याद करते या आत्मा याद करती है परमात्मा को। इस समय सब रोगी है, अब निरोगी बनना है। ये टॉपिक भी रखो। कौन सा टॉपिक आएगा? एवर हेल्दी कैसे बने, गॉड द हीलर, ऐसे टॉपिक बोलो, इतना बड़ा नहीं topic. God the healer, healing करेंगे, हीलिंग वाला टॉपिक। फिर ये टॉपिक भी रखो, बाबा बोल रहे हैं, बोलो आप जो घड़ी घड़ी बीमार पड़ते हो ना, तो आप, हम आपको ऐसी संजीवनी बूटी देंगे जो तुम कभी बीमार नहीं पड़ेंगे, अगर हमारी दवाई अच्छी तरह काम में लाएंगे तो। <laughs> सुना, ऐसी दवाई देंगे। हाँ, फर्क है ना हमारी दवाई में। तो कितनी सस्ती दवाई है, क्यों फिर भी बोलेंगे तुम लोग के तो बहुत बीमार पड़ते, बड़े बड़े तुम्हारे बीमार पड़े, अब, अब वहां अकाउंट सेटल हो रहे। <laughs> बाबा देखो और थोड़ा और क्लियर, 21 पीढ़ी, हम खाली इस जन्म की बात नहीं कर रहे, तो 21 पीढ़ी सतयुग त्रेता तक बीमार नहीं होंगे, वो तो गारंटी है ना। एक जन्म अकाउंट सेटल, 20 जन्म वह है ही स्वर्ग। तो ऐसी ऐसी पॉइंट्स नोट कर लिखो। तुम सब सर्जनों से भी बड़ा अविनाशी सर्जन तुम्हें ऐसी दवाई देंगे जो तुम भविष्य 21 जन्म के लिए कभी बीमार नहीं पड़ेंगे। अब ये संगम, और अभी अगर बीमार है तो आज बाबा ने कहा अगर सर्विसेबल बच्चा है तो हाँ बाबा को तरस पड़ेगा। ये वर्ड बहुत अच्छा है। <laughs> अभी भी फायदा, बाद में तो है ही। अभी ये संगम, तो ऐसी बातें सुनकर मनुष्य खुश होंगे। भगवान भी कहते मैं अविनाशी सर्जन हूँ, याद भी करते हैं पतित पावन अविनाशी सर्जनाओं, अब मैं आया हूँ, तुम सबको समझाते रहो। अंत में आखिरी सब समझेंगे जरूर। करते जाओ करते जाओ, याद आएगा हमको ये कार्ड मिला था। बाबा कहेंगे समझेंगे जरूर। बाबा युक्तियां बताते रहते हैं। अच्छा, मीठे मीठे सिक्के लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की
की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार नमस्ते, गुड मॉर्निंग, शुक्रिया बाबा, प्यारा बाबा, थैंक यू बाबा, वाह बाबा वाह।
हम रूहानी बच्चों की माता पिता बाप दादा को याद और नमस्ते, शुक्रिया बाबा।
धारणा के लिए सार है बाप से सर्चलाइट लेने के लिए सवेरे सवेरे उठ बाप की याद में बैठना है। सवेरे सवेरे उठ बाप की याद में बैठना है अगर लेना है। रात्रि को जाग कर, किसके लिए बोला था रात्रि को? ये तो दिखाई दे रहा है। फिर एक दो को करंट दे मददगार बनना है, ठीक है। ढाई से पांच वही त्याग कर सकता है जो बहुत जरूरी फील करेगा उस आत्मा के लिए। दूसरा है अपना सब कुछ ईश्वरीय सेवा में सफल कर, इस पुराने शरीर को भी भूल बाप की याद में रहना है, पूरा कुर्बान जाना है। देह अभिमानी रहने की मेहनत करनी है। वरदान है स्वदर्शन चक्र द्वारा माया के सब चक्रों को समाप्त करने वाले माया जीत भव। अपने आप को जानना अर्थात स्व का दर्शन होना और चक्र का जानना अर्थात चक्र का ज्ञान जानना अर्थात स्वदर्शन चक्रधारी बनना। जब स्वदर्शन चक्रधारी बनते हो तो अनेक माया के चक्र स्वतः समाप्त हो जाते। देह कौन कौन से चक्र है? देह भान का चक्र, संबंधों का चक्र, समस्याओं का चक्र, माया के अनेक चक्र है। देखो इसको बाबा चक्र क्यों कहते हैं वो बताना। तिरसठ जन्म नहीं, अनेक चक्रों में फंसते रहे। अब स्वदर्शन चक्रधारी बनने से माया माया जीत बन जाए बन गए। स्वदर्शन चक्रधारी बनना अर्थात ज्ञान योग के पंखों से उड़ती कला में जाना। तो स्वदर्शन चक्रधारी तो अनेक चक्र, देह है, फिर प्रॉब्लम है, फिर वो ठीक हो गई, हाँ, फिर उससे और अटैचमेंट हुआ, फिर मतलब ये साइकिल है, संबंध है। पहले सो, सोचते थे बड़े हो जाएंगे, फिर फिर बाद में बोले बच्चे अभी छोटे हैं बच्चों, अब बच्चे सेटल हो गए, अब क्या प्रॉब्लम आ गई। <laughs> फिर बोलता है ये प्रॉब्लम है। चक्कर चलता ही रहता है, कोई एंड नहीं है उसका।
स्लोगन है, विदेही स्थिति में रहो तो परिस्थितियां सहज पार हो जाएगी। विदेही स्थिति में रहो तो परिस्थितियां सहज। अच्छा, पंद्रह, बाप दादा बच्चों के दुख की लहर की बातें सुनकर व देखकर सोचते हैं। सॉरी, सोलह, जो मुरलीधर बाप की मुरली सुनकर अतीन्द्रिय सुख के झूले में रहते हैं, झूले में झूलते हैं, उन्हें मुरली के साथ से अविनाशी दुआ की दवा मिल जाती है। वे तंदुरुस्त, मन दुरुस्त, <laughs> मस्ती में मस्त हो, बेपरवाह बादशाह बन जाते हैं। मुरली दवा है कि नहीं? हम्म। वे स्वयं को बाप के सर्व खजानों के मालिक, स्वराज्य अधिकारी, बेगमपुर का बादशाह अनुभव करते हैं। संगम युग पर ही बड़े ते बड़े बादशाहों की सभा लगती है। किसी भी युग में इतने बादशाहों की सभा नहीं लगती। इतने सारे आठों विश्व महाराजन इधर बैठे, इतने सारे राजा इकट्ठे बैठे, ये सब सभा देखो। वही क्लास में अगर पता हो कि ये सारे चेयरमैन बनने वाले बच्चे हैं, क्या कहेंगे? <laughs> चेयरमैनों का क्लास है भाई, सारे बादशाहों की सभा बाबा कह रहे हैं। ओके जी। अच्छा।
ओम शांति।